कुछ समय पहले मैंने बिरयानी शेयर की थी। जी हाँ, बिरयानी, उसकी रेसिपी मैंने बनाई थी कुकर में। और मेरे पास ना बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए थे कि आप ना प्लीज़ बिरयानी ना कढ़ाई में बनाइए। तो आज मैंने सोचा क्यों ना मशरूम और पनीर की बिरयानी बनाई जाए, वो भी कढ़ाई में। यस, आज मैं बनाने वाली हूँ फुल ऑफ प्रोटीन और कैल्शियम। यस, मशरूम और पनीर की biryani in kadhai, वो भी लोहे की कढ़ाई में। जी हाँ, आयरन भी मिल जाएगा प्रोटीन और कैल्शियम के साथ ही। So welcome back to HealthyDietAaru. I hope आप सभी अच्छे होंगे, सारी रेसिपीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे, बना रहे होंगे, खा रहे होंगे और अपनी हेल्दी हैबिट्स भी बना रहे होंगे। सो, आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही यम्मी, बहुत टेस्टी, बहुत ईजी तरीके से मशरूम और पनीर की बिरयानी। मैं ना थोड़ा सा राइस ना कम ही बिरयानी में यूज़ करती हूँ। मैं चाहती हूँ और मैं अपनी हैबिट में डाल रही हूँ कि आ, मैं ना ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स का यूज़ करूँ। तो इसको बनाना बहुत आसान है और आज मैं इसको देसी घी में बनाने वाली हूँ, but it's up to you. अगर आपको देसी घी में नहीं बनाना है, आप जिस भी ऑयल को प्रेफर करते हैं आप उसमें बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ले ली है लोहे की कढ़ाई और उसमें मैंने डाली है थोड़ा सा देसी घी। उसको डालने के बाद जब वो थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो ये है मेरे मशरूम। इनको मैंने अच्छे से साफ़ करके, बटन मशरूम है, आ, इनकी ऊपर वाली परत अच्छे से निकाल दी थी और निकालने के बाद इनको मैंने अच्छे से थोड़ा मतलब बॉइल्ड पानी में ना अच्छे से बॉईल कर लिया था नमक डाल के, जिससे इसकी सारी जो इम्प्योरिटी है ना, गंदगी, वो अच्छे से निकल जाए। तो ये ज़रूर ध्यान रखना है कि मशरूम को ना आप बहुत अच्छे से साफ़ करें, क्योंकि उसमें बहुत सारी गंदगी होती है, तो वो निकलना ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और आ, उसको मैंने पानी में से बॉईल करने के बाद मतलब उसको अच्छे से स्क्वीज़ कर लिया था मशरूम को, और इसमें मैंने इस टाइम पर इसको कर दिया है फ्राई। अब फ्राई करने का सीन ये है कि आ, मतलब ये जो बिरयानी है ना वो मैं इतने ही आ, जो मैंने घी डाला है ना, बस इतने में ही बनने वाला है और इतने में ही आपकी बिरयानी भी बन जाएगी। ऐसा नहीं है कि फ्राई करने में हम बहुत ज़्यादा घी का या तेल का यूज़ करने वाले हैं। सो वही घी अब मेरा बच गया है और मेरे मशरूम गए हैं भुन। अब यहाँ मैंने डाल दिया है, यह है 200 ग्राम पनीर। तो उसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में, मतलब बहुत ज़्यादा छोटे क्यूब्स नहीं काटे हैं, इनको मैंने काट के और इनको भी मैं थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। अब ये जो मेरा पनीर है ना वो थोड़ा सा नीचे लग गया है, क्योंकि ये थोड़ा पनीर मेरा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था, मतलब एक होता है ना हार्ड वाला पनीर, तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था तो ये नीचे लग रहा था। तो मैंने इसको बस थोड़ा सा ही फ्राई किया और फिर उसके बाद जो रिमेनिंग था वो मैंने पूरा निकाल लिया। अब देखिए वही घी बचा है और उसी घी में, क्योंकि आप जब उसको स्क्वीज़ करके निकालोगे ना सारी चीज़ों को तो आपका घी बचेगा कढ़ाई में, और उसी में हमने डाल दिया है, ये मेरे दो आलू थे, छोटे आलू, ऑल्दो मैं डालने नहीं वाली थी बट मेरे को ना बिरयानी में आलू बहुत ही पसंद है, तो ये आपकी पर्सनल चॉइस है। अगर आपको आलू नहीं डालने हैं, कुछ और वेजिटेबल ऐड करनी है तो आप वो भी ऐड कर सकते हो, बट मैंने इनको भी हल्के से फ्राई कर लिया उसी वाले घी में।
अब मैं इसमें थोड़ा सा और घी डालूँगी, आधा चम्मच करीब, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा घी का भी यूज़ नहीं करना। इसमें मैंने थोड़ी सी आ, आ, काली मिर्च और दो सूखी लाल मिर्च और मैंने डाल दिया है दो से चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। तो लहसुन की कलियाँ मैंने डाली हैं साबुत और मैं इनको ऐसे ही भूनने वाली हूँ। और इसके अलावा मैंने दो हरी मिर्चें वो बीच में से चीरा लगा के उनका पेट काट के ना वो डाल दिया है, उसको हम अच्छे से भून लेंगे। और मैंने इसमें डाल दी है एक प्याज। तो प्याज को भी आप नॉर्मल, बहुत ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मली काट सकते हो जैसे आप काटते हो। उसके बाद प्याज को आप अच्छे से लेना भून, देखो ये हो गई बिल्कुल सुनहरी सी गोल्डन ब्राउन सी जब हो जाएगी तो उसके बाद जो भी आपको मसाले डालने हैं वो आप डाल सकते हो। बट मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। बट अगर आपको जैसे बिरयानी मसाला पसंद है या फिर बहुत सारे लोग बिरयानी मसाला के बिना बिरयानी पसंद नहीं करते तो आप डाल सकते हो। बट मैं लेस ऑयल और लेस मसालों में खाना बनाना प्रेफर करती हूँ, इसलिए मैं इसमें नहीं डालने वाली हूँ। तो इट्स अप टू यू. और यहाँ पर ये सारे जितने भी मैंने फ्राई किया था वेजिटेबल, मेनली मशरूम, पनीर और आलू, तो वो मैंने इसमें डाल दी हैं और इसको मैं अच्छे से चला दूँगी। और इसमें आ, सबसे अच्छी चीज़ क्या है ना, अगर आप इनमें से कुछ चीज़ें स्किप करना चाहें, कोई और चीज़ें ऐड करना चाहें तो वो आप कर सकते हो। इसमें जैसा कि मैंने बताया कि मैं बहुत कम राइस यूज़ करती हूँ, है ना, तो मैंने यहाँ पर केवल आधा कटोरी राइस लिया था और उसको मैंने थोड़ी देर पानी में सोक करके रख दिया था, तो वो मैंने इसमें राइस डाल दिया। और उसके बाद चूँकि वो राइस जो था वो सोक्ड था तो इसलिए बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है आपको कढ़ाई में, क्योंकि एक बार, एक दो बार जब बॉईल आ जाएगा उसके बाद आपका ये बिरयानी बन जाएगा। अब इसमें हमने चूँकि नहीं डाला था नमक, तो नमक मैंने डाला लास्ट में, तो वो आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो। तो यहाँ पर ये मेरी हो गई है बिरयानी बनके तैयार। तो ये अच्छे से आप नीचे से चला देना। अब जो रिमेनिंग थोड़ा बहुत जो इसमें थोड़ा कच्चापन अगर रहा होगा ना, तो आप इसको ढक के रख देना, उससे ये भाप से बन जाएगा। और यहाँ मैंने डाल दिया है हरा धनिया, इसके बिना तो मतलब मेरा काम तो नहीं चलता, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने बिरयानी में भी हरा धनिया डाल दिया। और ट्रस्ट मी, ये बिरयानी इतनी अच्छी और इतनी टेस्टी बनी थी ना, आई कांट टेल यू. और प्लस इसमें एक चीज़ और है कि इसमें जो चावल हैं, मतलब जो राइस हमने यूज़ किए हैं वो बहुत कम हैं। इसमें ज़्यादातर इसमें सब्जियां हैं, जैसे मशरूम है, पनीर है, ठीक है, और मतलब बहुत ही लेस मसाले हैं। तो अगर आपको कभी जल्दी से कुछ चटपटा खाने का मन हो, ठीक है, या फिर आप कहीं से बाहर से आए हो या फिर आपको कहीं जाना हो, जल्दी हो रही हो, तो आप ना ये बिरयानी ज़रूर ट्राई करना। I am sure कि आप सबको ना ये बिरयानी बहुत पसंद आने वाली है और बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करने वाले हैं और वो यही बोलेंगे बस हमें मशरूम और पनीर की ना बिरयानी ही दे दो, हमें और कुछ नहीं चाहिए, हमारी ज़िंदगी भी बिल्कुल तृप्त हो जाएगी। <laughs> तो आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो please like my channel, subscribe my channel. खुश रहिए, प्यार बांटिए, स्माइल करते रहिए और हाँ, अपना ध्यान रखिए। मैं मिलूंगी अपनी अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।